दोस्तों हमारे चनल को सब्सक्राइब करें साथ ही इस बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आप डेली नया नया कुछ सीख सकें अब करें दोस्तों आप लोग आसानी से तरक्की कर बाएंगे तो दोस्तों आपको वीडियो के डिस्कुप्सिन में जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मैं सिधान आपका बहुत-बहुत सवागत करता हूं अब लेटेसे पीसोड में और आज मेरे पास मे तो करते हैं इसके अंबॉक्सिंग देखते हैं क्या है बॉक्स कंटेट्स और क्या है इसके फीचर सु चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों यह है एक बेसिक सा पैकेज तो चलिए इसे अंबॉक्सर नम स्टार्ट करते हैं तो यहां पर जासे कि यहां में हमें इसका यहां इसे काट दे रहा हूं दोस्तों, सील खुल गई है, तो अब मैं इसको अन्बोक्स करना स्टार्ट करता हूं तो अन्बोक्स जैसे हम इस बॉक्स अपोलते हैं, तो टॉप पे हमें हमारा Red Gear का वार्लस गेमपड देखने को मिल जाता है, और इस बॉक्स में इस बॉक्सों में आपर साइड रह लेता हूं दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि यह है Red Gear का Pro Series Gaming Pad वार्लस गेमपड जैसा कि देख सकते हैं कि यहां पे Red Gear की पैंड नहीं कही है और यहां पे लिखा हुए Red Gear Pro Series Wireless Gamepad और यहां पे लिखा है Upgraded Version with 2 Dongles यहां पे Integrated Force Feedback लिखा हुए, Built-in Battery, Illuminated AMB-XY Keys, Windows 10 Compactible, 2 Analog Triggers, 10 Meter Wireless Connectivity, 2 Analog Stakes, Up to 10 Hours अग Gameplay, 11 Digital Keys और यहां पे इसका कुछ, यहां पे इसका Specification दिए अगा आपको पढ़ना है तो आप Video Post करके बढ़ सकते हैं तो चलिए हम इसे Unbox करते हैं, तो जैसे हम इसे Open करते हैं Seal लगी, तो seal मैं आपे तोड़ ले रहा हूँ तो seal मैं आपे तोड़ दिया है, तो इसे हम जैसे Open करते हैं तो अंदर से निकलता है हमारा Red Gear Pro Series Wireless Gamepad और इसके अंदर इसकी CD भी है installation के लिए और इस डबबे में कुछ गाने तो इस डबबे को मैं side-rug दे रहा हूँ इस डबबे को मैं side-rug दे रहा हूँ तो यहां पर जैसे कि हम देख सकते हैं कि इसके निचे सबसे पले हमें मिल जाता है यहां पर एक user manual यहां पर दिजा हुआ है कि कैसे हम इस gamepad को यूज कर सकते हैं और एक बड़ी सी user manual इसकी तो side-rug दे रहा है तो इससे हम side-rug दे रहा है और इसके साथ हमें इसकी installation CD मिल जाती है जैसे कि देख सकते हैं तो अभी मैं आपको install करके दिखाऊंगा और सबसे इसे हम box में देखें तो सबसे पहले हमें यहां पर मिल जाता एक USB dongle wireless USB dongle जो की use होगा जो की use होगा इस gamepad के यह use होगा इस gamepad को wireless connectivity के लिए तो यह हमारा gamepad जैसे कि आप देख सकते हैं तो इससे मैं बाहर निकालता हूँ यह हमारे रेडियर का pro series wireless gamepad तो इसे में साइड में रखना हूँ और दिखने हैं बॉक्स में और क्या क्या है तो बॉक्स में एक पॉस मिल जाता है जिसके अंदर हमें एक USB type A to type C केबल मिल जाती है जो की काम में आएगी इस gamepad को चार्ज करने के लिए और यहां पर इसका एक दिया हुआ पोर्ट इसमें हम इसे अगर ऐसे लगा देंगे तो यह चार्ज करन में काम आएगी इसके और इसके साथ हमें एक और wireless USB dongle में लगता कि अगर हमारा पहला वाला गरगया हो जाए तो दूसरा वाल हम काम में ले सके इसको यूज करने के ल यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर आपको बटन मिल लाएंगे और यहां पर आपको A, B, Y, X के बटन मिल लाएंगे काम बिलेने के लिए और यहां पर आपको X AXS Y AXS मिल लाएंगे और यहां पर आपको LB, LB और RB बटन है पर मिल जाएंगे और यहां पर आपको ब्लिंग कर देने तो समझ जाहिए कि आप कि इसको चार्ट के जरो तो रिस्टार्ट है तब भी फिलाल अभी एक काम करेगा तो यह ओन हो रहा है अभी यह ओन हो जा रहा है तो मैं अभी इसका इंस्टॉलेशन करके दिखाऊंगा अपने लाक्टॉप में और इसका एक गेम करके दिखाऊंगा दोस्तों इस गेमपैट के एक और का सिए थे कि इसके बटन में आपको आप जीबी लाइटिंग मिल जाती है जिसके जिसे की यह गेमपैटी काफी अच्छा लगना रहता है जैसके आप देख सकते हैं कि इसके एक से कि इसके ए बी वाई एक्स बटन में लाइट जलने हैं और इसमें अजी लाइटिंग जांग तो दोस्तों बाद चलिए इसे इसे इंस्त्राशिशन स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि मैंने इसे यहां पे चार्ज नहीं था और यहां पे ब्लिंक पोना साट मिल्ला यह ज़िए चार्ज हो रहा है तो अब चलिए कि तो यह भी ब्लग कर दो यहां पर यूएज भाग जांगल इसे हम सिंप्ली अपने यहां पे यूएस्पी यूएसबी डायव में अपर इंपूर कर रहें हो और इंपूर करने के बाद हम हमारी यह दो इस्क है इसे भी चलिए इंस्टॉल कर लेते हैं तो अब मैं सिंप् तो यह सीडी लगने के बाद आपका यह सीडी आपर रीड हो जाएगा इस गेमपैड को मैं साइड में रख दे रहा हूं तो हमारा सीडी आपर जैसे देख सकते हैं कि रीड हो गया और अब मैं इसका इंस्टॉलेशन कर ले रहा हूं तो जैसे कि देख सकते हैं कि यह इसका ड्राइवर है तो इसे मोपन करते हैं और यहां पर साफ़ सब लेका एड़ गेमपैड फॉर PC X-Input तो इसे में स्टॉल कर ले रहा हैं तो जैसे कि देख सेते हैं कि सेट अपर सक्सेस्वली इस्टॉलोड हो चुका है तो इसे हम फिनिश कर दे रहा हैं अब मैं आपको इसके गेम प्ले करके तो सबसे पहले गेम जो खेले वाले हैं वो है NFS Most Wanted तो चलिए हम शुरू करते हैं दोस्तों यहां पर मैंने गेम स्टार्ट कर गिया है और अब हम इस गेमपैड से खेलेंगे तो चलिए हम खेलना शार्ट करते हैं तो यहां पर जैसे हम स्केप होगया तो फ्री रोम पे मैं आगे अगे इसको अब गेम प्ले करके आपको दिखाता हूं तो जैसे को देसे को है तो जोस्तों जैसे कि आपने देखा की एनिफेस मोस्तार्ट में इस गेमपैड ने काफी तरह से काम कियो और नेस्ट गेम उनों जो खेले वाले हैं वो है कॉल अब्यूटी ब्लाक ओप्स तो चलिए उसे भी हम खेल कर लेते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप देख सेथे कि हमारा गेम यह पर स्टार्ट हो गया और मैंने इस को कर्वेग पर कर लिया तो चलिए मिसे केलना स्टार्ट जोस्तों जोस्तों यहां से मार मेंगेम स्टार्ट हर चलिए में खेल आप स्टार्ट करते हैं मारो आप जोस्तों यही ता गेमपले काल अव्यटी ब्लाक अप्स 2 का तो यह काफी अच्छा और यह इसमें युजव वैब्रेशन यह दोनों तरफ और काफी अच्छा से इसमें इसने गेमपले हां पर किया है तो मुझे खेल के बहुत ही अच्छा लगा यह और यह जो गेमपैड यह highly recommended मेरे तरफ से अगर आपको एक wireless gamepad लेना है तो यह budget में बहुत अच्छा गेमपैड ए रेडगेर का pro series wireless gamepad और अगर आपको इसको बाई करना तो नीचे description में आपको link मिल लिएग और से बाई कर सकते हैं और यह काफी अच्छा highly recommended मेरे तरफ से दोस्तों यह ती अच्छ अच्छान आपका 1400 पर लगने माला है अगर आप इसे जहां सभी पर्चेस करें दोस्तों फिलाल के वीडियो में इतना ही thank you so much for watching अगर आपके में कोई सवाल या सुझा हो तो मीचे कमेंट करना है मत बूलीगा अगर अगर आपने इस वीडियो को भी लाइक और शेर नहीं क